ओम शांति। सोलह दो बाईस के साकार अनमोल धारणा युक्त मधुर महावाक्य हैं, जिनमें बाबा ने तीन बातें बताई। एक तो बाबा ने कहा अपने शांत स्वधर्म में टिकना है। दूसरा बाबा ने कहा आप सबकी वानप्रस्थ अवस्था है। तीसरा बाबा ने कहा स्मृति रखो, अब हमें घर जाना है। फिर बाबा ने कहा कर्मातीत अवस्था संपूर्ण स्थिति अभी संगम पर बनानी है। जो भी सर पर तिरसठ जन्मों के विकर्मों का बोझ है वो यहीं ख़त्म करना है। सब हिसाब किताब यहीं तो चुकतू करनी है, तब आत्मा पवित्र बनेगी, पावन बनेगी और वापस घर जा सकेगी। इसलिए बाबा ने कहा मैं सर्वशक्तिमान हूँ, मुझसे शक्ति लेकर के इन विकारों पर जीत पानी है, तब कर्मातीत अवस्था को हम पा सकते हैं, अर्थात बाप समान संपन्न और संपूर्ण बन सकते हैं। तो सुनते हैं मीठे बच्चे, संगम युग पर बाप आए हैं, तुम बच्चों की दिल व जान से सेवा करने। भगवान दिल से, जी जान से बच्चों की सेवा करने आया है। अभी ये ड्रामा पूरा होता है, तुम सबको वापस घर चलना है। क्वेश्चन, अभी तुम बच्चों की कर्मातीत अवस्था हो नहीं सकती, अंत में होगी क्यों? आंसर, क्योंकि तुम आत्मा जब कर्मातीत बनो तो तुम्हें पावन तत्वों का बना हुआ शरीर चाहिए। वो तो तैयार नहीं हुआ अभी, वो तैयार हो जाएगा, हम पावन कर्मातीत बन जाएंगे तो शरीर छोड़ देंगे। अभी तो ये पांच तत्व भी पतित हैं, शरीर भी पांच तत्वों का ही बनता है ना। जब तत्व पावन बने तब कर्मातीत अवस्था हो। तुम बच्चे जब पूरे पावन बन जाएंगे तो यहाँ रह नहीं सकेंगे। जैसे हलवा है, तैयार हो जाता है, पलटा भी छोड़ देता है और कढ़ाई भी छोड़ देता है, तो माना हलवा बन गया। हम भी संपन्न बन जाएंगे तो शरीर छोड़ देंगे। पावन बने तो पावन दुनिया में पावन शरीर चाहिए। इसलिए तुम अभी हाफ कास्ट हो, अंत में तुम्हारा पूरा बुद्धि योग जम जाएगा। तुम पावन बन जाएंगे और तुम्हारे सब विकर्म विनाश हो जाएंगे और तुम्हारी कर्मातीत अवस्था हो जाएगी। गीत के बोल हैं, दूर देश का रहने वाला आया देश पर आए। ओम शांति। दूर के रहने वाले मुसाफिर, जिस मुसाफिर को सभी मनुष्य मात्र अथवा जीव आत्माएं याद करती हैं जरूर। वास्तव में सभी जीव आत्माएं कौन हैं? मुसाफिर है।
जैसे बाप को परमधाम से आना पड़ता है, वैसे तुम बच्चे भी परमधाम से आते हो यहाँ पाठ बजाने। मुझे तो सारे कल्प में एक बार आना होता है, इस कारण मुझे कहते हैं रीइंकार्नेशन। बाबा पूरे कल्प में एक बार अंत में आता है, इसलिए बाबा का रीइंकार्नेशन होता है, अवतरण होता है। और हमारा माँ के गर्भ से जन्म होता है तो हम जन्म मरण के चक्कर में आते हैं। आत्मा तुम एक बार यहाँ आते हो, फिर यहाँ ही पुनर्जन्म लेते रहते हो, वापस नहीं बीच में जाते, पुनर्जन्म लेते रहते हैं। मैं एक ही बार बच्चों के पास बच्चों के दिल व जान सिख व प्रेम से सेवा करने आता हूँ। बाप को तो सब बच्चे प्यारे हैं ना, ऐसा कोई बाप नहीं जिसको बच्चे प्यारे नहीं होंगे। तो बच्चों को ही बाप से वर्षा मिलता है, वह हद का बाप और यह है बेहद का बाप। यह कोई नहीं जानता कि बाप कब आएगा। स्वयं खुदा खुद आकर के अपना परिचय देता है, समय बताता है मैं कब आता हूँ, और कोई उनका परिचय दे नहीं सकता। तो बाप कहते हैं मीठे बच्चे, अब ड्रामा पूरा होता है, वापस चलना है। कोई रास्ता भी जानते ही नहीं, सिर्फ कह देते हैं। जब कोई शरीर छोड़ता है, वैकुंठवासी हुआ, पार निर्वाण गया। अभी तुम बच्चे जानते हो बीच में कोई भी वापस जा ही नहीं सकता, ना परमधाम जा सकता और ना स्वर्ग में जा सकता। जब सबका पाठ पूरा हो तब बाप को आना पड़ता है। तुम जानते हो हम सब आत्माएं जब शरीर में हैं तो शरीर के नाते भाई बहन हैं। हर एक को अपना अपना पार्ट पूरा करना है, फिर सबको अपने अपने समय पर पार्ट रिपीट करना पड़ेगा। बाप को सभी याद करते हैं, हे पतित पावन आओ, हे सीता के राम आओ। एक राम एक सीता के लिए थोड़ी आएगा, सब आत्माएं रूपी सीताएं हैं, उनके लिए ही निराकार राम आता है ना। सभी सीताओं का एक राम, सब बच्चे याद करते हैं, भक्ति करते हैं। यह ड्रामा पाँच हजार वर्ष का है। बाप कहते हैं तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो, मैं जानता हूँ। लाखों वर्ष की तो बात बता ना सके। मुख्य पहली बात है कि गीता का भगवान कौन है। ड्रामा अनुसार भूले तब तो बाप आए। सिर्फ गीता पढ़ने से कुछ नहीं होता, बाप खुद ही आकर बच्चों को राजयोग सिखलाते हैं। बाप कहते हैं यह नई नई बातें जो मैं तुमको सुनाता हूँ वह सब प्रलोप हो जाएंगी। यह परंपरा नहीं चलती, और जो आते हैं उन्हों का ज्ञान तो अंत तक चलता है। एक दो को सुनाते आते हैं, यहाँ ना सुनने वाले और ना सुनाने वाले रहेंगे, सब चले जाएंगे। वहाँ तो यह भी नहीं जानते कि हम सोलह कला संपूर्ण हैं। वह तो है ही प्रारब्ध, सोलह कला से फिर चौदह कला बनेंगे। यह पता रहे तो राजाई की खुशी चली जाए।
तो बाप समझाते हैं, ऊंचे से ऊंचा धर्मशास्त्र पहले होना चाहिए। देवी देवता धर्म स्थापन करने वाले को ही भूल गए हैं। जिसने <coughs> जितनी गीता की महिमा है उससे भी जास्ती किसकी महिमा है? हुँ? सुनाने वाले की महिमा है। और कोई धर्म स्थापन करने वाले को भगवान नहीं कहेंगे। भगवान तो एक ही निराकार है, बाकी सब हैं साकार। गाया भी हुआ है श्रीमद् भगवत गीता, वह सबका सदगति दाता है। इस समय सब तमो प्रधान कब्र दाखिल हैं। फिर बाबा आकर सबको जगाते हैं। ये पुरानी दुनिया तो खत्म हो जाने वाली है, सरसों माफिक सब पिस जाते हैं। सतयुग में बहुत छोटा दैवी झाड़ होगा। <clears throat> भगवान को सब याद करते हैं, हे भगवान, हे सचखंड स्थापन करने वाला, परंतु वो कब आएगा? शास्त्रों में तो लाखों वर्ष दे देते हैं। इनको ही अंधियारा कहा जाता है। अभी तुम जानते हो हमारा बाबा ज्ञान का सागर है, दूसरा कोई ज्ञान सागर हो नहीं सकता। ज्ञान सागर बाबा दूर देश से हम बच्चों के पास आते हैं। हम सब अंधियारे में पड़े थे, जानते नहीं थे कि ड्रामा में हम सब एक्टर्स हैं। ऊंचे ते ऊंचा कौन है ये मालूम होना चाहिए ना। सिर्फ सर्वव्यापी है, यह ज्ञान हो गया क्या? अगर सर्वव्यापी है फिर तो भक्ति भी नहीं कर सकते, सबके अंदर भगवान है, फिर किसकी पूजा करते हैं, किसकी भक्ति करते हैं? इसको कहा जाता है अज्ञान। <clears throat> अभी तुम जानते हो सबकी सदगति दाता बाप है, उनका नाम है परम पिता परमात्मा शिव। वो पिताओं का भी पिता है। जन्म बाई जन्म लौकिक पिताएं मिलते आए हैं। तो ऊंचे ते ऊंचा बाप है, फिर नंबरवार आते हैं। पहले पहले देवी देवता सीजरा के उतरेंगे, अब वो बाप रच रहे हैं। देवी देवताओं को निराकार शिव बाबा रच रहे हैं। ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मण कैसे रचें? प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा अडॉप्ट करते हैं। बच्चे कहते हैं बाबा हम आपके ही थे, अब आपके ही हैं। पहले पहले हम सतयुग में आए थे, इस समय तुम हाफ कास्ट हो, शूद्र से ब्राह्मण बन रहे हो, पूरा पवित्र कर्मातीत पिछाड़ी में बनेंगे। पिछाड़ी में बुद्धि योग पूरा जम जाएगा और विकर्म सब भस्म हो जाएंगे। फिर भी यहाँ तुमको पावन नहीं कहेंगे क्योंकि शरीर पतित है। अभी पतित से पावन बन रहे हो, फिर सतयुग में शरीर भी पावन मिलेगा। पूरा पावन बन जाएंगे, फिर यहाँ रह नहीं सकेंगे। जब आत्मा पवित्र हो जाएगी फिर तो पांच तत्व भी पवित्र हो जाएंगे। अभी तुम बच्चे संगम पर हो, सच्चा सच्चा कुंभ का मेला यह है।
पानी के गंगा पर जाना यह है भक्ति मार्ग। संन्यासी लोग स्नान करते करने जाते हैं, फिर भी कह देते हैं आत्मा निर्लेप है, खाओ पियो मौज करो, कुछ भी नहीं होता आत्मा को। परंतु आप देखिए, कुछ खाते हैं पीते हैं, कोई भी कर्म करते हैं, आत्मा है तब तो कोई ना कोई एक्ट चलती है। आत्मा शरीर से निकल जाए, खाओ पियो देखो, कर सकते हैं? डेड बॉडी पर क्या कहते हैं? डेड बॉडी ना देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना बोल सकते हैं। इसलिए देखने सुनने बोलने कर्म करने वाली आत्मा है। जो भी हम कर्म करते हैं अच्छा बुरा, वो आत्मा के ऊपर लेपचेप लगता है। आत्मा को निर्लेप मानना ये तो पाप को बढ़ावा देना है। तो इसलिए बाबा ने कहा, वो तो कह देते आत्मा निर्लेप है। बाप कहते हैं भक्ति मार्ग में तुमने बहुत कुछ सुना, अब जज करो राइट क्या है। तो यह है अमर कथा जिससे तुम अमरपुरी के मालिक बन जाते हो। तुमको कभी काल नहीं खा सकता। वहाँ कभी ऐसे नहीं कहेंगे फलाना मर गया। यहाँ कितना डर रहता है मौत का, वहाँ तो सिर्फ चोला बदलते हैं। भारत की महिमा बहुत भारी है, जितनी बाप की महिमा उतनी भारत की महिमा है। भारत में लक्ष्मी नारायण के अब तक भी मंदिर बनते रहते हैं। बाप की महिमा, परंतु बाप को नहीं जानते। मंदिर बनाते हैं लेकिन बाप को नहीं जानते कि इनको बनाने वाला निराकार शिव बाप है। वह कब आए थे ये भी नहीं जानते। बरोबर सतयुग में देवी देवताएं थे। जब सतयुग को लाखों वर्ष देते हैं तो उनकी संख्या अनगिनत होनी चाहिए। कोई भी बुद्धि से काम नहीं लेते। कहते हैं गाँव के मुख से गंगा निकली है, सारी ज्ञान की बात। फिर सूक्ष्म वतन में बैल आदि कहाँ से आया? ये शास्त्र आधा कल्प से लेकर चलते ही आए हैं। ये सब बातें मोस्ट बिलवेड बाप चिल्ड्रन को समझाते हैं। तो सब मेरे बच्चे हैं, तो सब मेरे बच्चे, परंतु तुम मोस्ट बिलवेड बनते हो। लक्ष्मी नारायण का पता नहीं कि कब राज्य करके गए। राधे कृष्ण का बर्थडे मनाते हैं, लक्ष्मी नारायण का कुछ भी पता नहीं है। राम को त्रेता में दिखाते हैं, कृष्ण को द्वापर में ले गए। राधे कृष्ण है सतयुग के। ये सब तुम ही जानते हो, सब धर्म कैसे रिपीट होंगे। फलाना धर्म स्थापक कब आएगा, वह समझते हैं। धर्म स्थापन कर वापस चले जाते हैं। अरे तब फिर पालना कौन करेंगे? हर एक मनुष्य रचना रचते हैं, फिर पालना भी तो करते हैं, विनाश नहीं करते। हद की रचना करने वाला बाप अल्पकाल क्षण भंगुर सुख दे सकते हैं। कोई तो बच्चा नहीं, कोई को बच्चा नहीं होगा तो कहेंगे हमारे कुल की वृद्धि कैसे होगी। बाप कहते हैं इस समय सब पतित भ्रष्टाचारी हैं। एक गीत है, कहते हैं भारत का क्या हाल हो गया है।
फिर दूसरे गीत में है, हमारा भारत सबसे ऊंचा है। क्या अभी ऊंचा है? नहीं, अब तो बिल्कुल ही पतित है। बाप कहते हैं बच्चे धीरज धरो, यह भी खेल है। अभी दुख के दिन पूरे होकर सुख के दिन आ रहे हैं। इस नरक को स्वर्ग बनाने परम धाम के रहने वाले बाप पराई देश में आए हैं। बाप कहते हैं मेरा यह जन्म स्थान है, नहीं तो कोई बताए निराकार बाबा कहाँ आए, किस शरीर में आया, कब आया, क्या करने आया। ये चार पांच बातें कोई नहीं बता सकता, कोई भी बता ना सके। तुम बच्चे जानते हो परम पिता परमात्मा कैसे आकर पतितों को पावन बनाते हैं। बाप कहते हैं बच्चे कोई मेरे पास इलाज नहीं, लाडले बच्चे तुम मुझे ही पतित पावन कहते हो। कितना प्यार से लाडले बच्चे, प्रिय बच्चे, मेरे बच्चे, कितना प्यार से समझाते हैं। तुम पतित पावन कहते हो, सर्वशक्तिमान कहते हो। अब तुमको शक्ति चाहिए। किस लिए शक्ति चाहिए? पांच विकारों पर जीत पाने के लिए। हिंसक लड़ाई की बा-, यहाँ बात ही नहीं, यह है गुप्त, सिर्फ मुझे याद करो। इसको कहा जाता है अजपा जाप। अभी सबकी वानप्रस्थ अवस्था है, सबको वापस जाना है, वह है शांति धाम। वहाँ से फिर ऑटोमेटिकली तुम सुख धाम में आ जाएंगे। शांति तो तुम्हारा स्वधर्म है। यूं तो इस रावण राज्य में शांति मिल नहीं सकती, बाकी थोड़े समय के लिए चाहते हो। अगर हम शांति चाहते हैं तो उसके लिए बाबा ने बहुत अच्छी युक्ति बताई। अगर थोड़े समय के लिए चाहते तो अशरीरी होकर बैठ जाओ। शांति तो सबको चाहिए ना। अगर 101 करोड़ भी शांति में बैठ जाएं तो भी शांति हो ना सके। यह है ही अशांति की दुनिया। शांति के लिए कोई राय नहीं निकल सकती, यह तो गॉड फादर की ही जवाबदारी है। तुम जानते हो देवी देवताओं का राज्य था जिसको बैकुंठ कहा जाता है। अब कलयुग का अंत दुख धाम है। वह है शांति धाम, स्वीट होम। स्वीट फादर भी वहाँ रहते हैं। वो सुख धाम है और यह दुख धाम। बीच में और और धर्म निकलते हैं, वृद्धि होती रहती है। उन्होंने तो कल्प की आयु लाखों वर्ष कह दी है। इसको कहा जाता है घोर अंधियारा और सतयुग है घोर सोचरा। मूल वतन में है अपार शांति, शांति धाम है तो वहाँ अपार शांति है। यहाँ हम पार्ट बजाने आए हैं। तो बाप कहते हैं हे आत्माएं सुनती हो, इतना मैं सुना रहा हूँ। तो बाबा पूछ रहे हैं बच्चे सुनते हो अपने कान रूपी ऑर्गन से? तुमको याद है ये ड्रामा का चक्र कैसे फिरता है? तुम इस समय त्रिकालदर्शी हो, तुम ब्राह्मणों के सिवाय कोई त्रिकालदर्शी नहीं है।
ऋषि मुनि कहते थे हम ईश्वर को नहीं जानते, नास्तिक हैं। अब तुम आस्तिक बने हो। बाप और सृष्टि चक्र के आदि मध्यंत को जानते हो। तुमको तीनों लोकों की नॉलेज मिली है, सिवाय तुम्हारे कोई को भी ये नॉलेज नहीं है। लक्ष्मी नारायण को लक्ष्मी नारायण को ना त्रिलोकीनाथ और ना त्रिकालदर्शी कहेंगे। त्रिलोकीनाथ मनुष्य नहीं हो सकते। तुम तीनों लोकों और तीनों कालों को जानने वाले हो। लक्ष्मी नारायण को भी त्रिलोकी का ज्ञान ही नहीं। विष्णु को स्वदर्शन चक्रधारी दिखाते हैं। अब विष्णु के दो रूप लक्ष्मी नारायण, राधे कृष्ण लक्ष्मी नारायण बनते हैं। इस समय कितने अच्छे यादगार मंदिर बनाए हैं, परंतु इनकी बायोग्राफी को तो जानना चाहिए ना। तो ऊंचे से ऊंचा है एक भगवान, उनका नाम है शिव। रुद्र भी कहते हैं यह है रुद्र ज्ञान यज्ञ। कृष्ण ज्ञान यज्ञ तो होता नहीं। कृष्ण को सतयुग का प्रिंस, सतयुग का प्रिंस है श्री कृष्ण, वो क्या यज्ञ रचेंगे? और वहाँ पर यज्ञ की आवश्यकता ही नहीं होती। रुद्र यज्ञ से विनाश ज्वाला प्रज्वलित हुई। सतयुग में यज्ञ रचने की दरकार नहीं। इस ज्ञान यज्ञ के सिवाय बाकी सब हैं मटेरियल यज्ञ। तो बाबा ने समझाया है इनको यज्ञ क्यों कहते हैं। ये जो पुरानी दुनिया की सामग्री है सब इसमें स्वाहा होने वाली है। इसलिए कहा जाता है परम पिता परमात्मा ने यज्ञ रचा है, जिससे मनुष्य से देवता बनते हैं। देवताओं के पैर पुरानी दुनिया में नहीं आते। तुमको तो बाप ने सब कुछ साक्षात्कार करा दिया है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है अपने शांत स्वधर्म में सदा रहना है। ये वानप्रस्थ अवस्था है, वापस घर जाना है, इसलिए बाप की याद अजपा जाप चलती रहे, अर्थात निरंतर बाबा को याद करते रहें, श्वासोश्वास याद करते रहें। सेकंड पॉइंट है कर्मातीत बनने के लिए संपूर्ण पावन बनना है। जो भी विकर्मों का बोझा है उसे याद की यात्रा में रहकर उतार देना है। याद की शक्ति से विकारों पर जीत पानी है। वरदान, शुद्ध संकल्पों के घेराव द्वारा सदा छत्र छाया की अनुभूति करने वाले और कराने वाले दृढ़ संकल्पधारी भाव।
आपका एक शुद्ध संकल्प श्रेष्ठ शक्तिशाली संकल्प बहुत कमाल कर सकता है। शुद्ध संकल्पों का बंधन व घेराव कमजोर आत्माओं के लिए छत्र छाया बन सेफ्टी का साधन व किला बन जाता है। सिर्फ इसके अभ्यास में रहने, इसके अभ्यास में पहले युद्ध चलती है। व्यर्थ संकल्प शुद्ध संकल्पों को कट करते हैं, लेकिन यदि दृढ़ संकल्प करो तो आपका साथी स्वयं भगवान है। कहते हैं ना, दृढ़ता सफलता की चाबी है। आपका दृढ़ संकल्प है तो बाबा स्वयं साथी बनता है। विजय का तिलक सदा ही है, इसको इमर्ज करो तो व्यर्थ स्वतः मर्ज हो जाएगा। स्लोगन, फरिश्ते स्वरूप का साक्षात्कार कराने के लिए, किसी को भी हमारे फरिश्ते स्वरूप का साक्षात्कार हो वो कराने के लिए शरीर से डिटैच रहने का अभ्यास करो। शरीर से डिटैच रहने का अभ्यास करो। अमृत बेले की पॉइंट है, कई बच्चे बाप दादा से कहते हैं हमारे पास ही अभी तक भी माया क्यों आती है? जब मास्टर सर्वशक्तिमान बन गए तो माया के आने का क्वेश्चन ही नहीं है। लेकिन कारण है, क्या कारण है, क्यों माया आती है? कारण है आदिकाल अमृत वेले अपने दिल में परमात्म स्नेह संपूर्ण रूप से धारण नहीं करते हैं। बैठे योग लगा लिया बस, पर प्यार का सागर बाबा हैं, वो प्यार अमृत बेले सारा दिन के लिए अपने बुद्धि रूपी झोली में भरने वो नहीं भरते। अगर कोई भी चीज़ अधूरी भरी हुई है, कहाँ भी खाली है, तो हलचल तो होगी ना। बैठते भी हो, उठते भी हो, लक्ष्य भी है, और योग में बैठते भी हैं, लक्ष्य भी है, कहते भी हैं एक बाप दूसरा ना कोई, आदि आदि। ये दिल से कहते हो या मुख से कहते हो? तो फिर दिल में और आकर्षण का कारण क्या है? जरूर कहाँ और व्यक्ति वैभव की तरफ से नहीं जाता है, बाबा की बजाय और कहीं जाता है, तब तो आकर्षित करता है। दिल में संपूर्ण परमात्म प्यार भरा हुआ नहीं होता। तो माया के आने का कारण बाबा ने बता दिया, किसी न किसी व्यक्ति वैभव आदि आदि की तरफ बुद्धि योग जाता है, इसलिए माया आ जाती है। ओम शांति।